नमस्कार, मैं हूँ जूही वर्मा और आप देख रहे हैं News Live MP dot com. इस साल क्या रहा खास, ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है। कोरोना का साया पूरे साल देश सहित मध्यप्रदेश पर भी छाया रहा। ये बात अलग है कि साल की शुरुआत में कोरोना का असर कम नजर आया। डर था लेकिन दहशत नहीं। शायद इसलिए मध्यप्रदेश में सियासी उठापटक का दौर जोरों पर रहा। साल की शुरुआत ठीक-ठाक थी, पर अचानक एक दिन ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किसानों के हक में आवाज बुलंद की। कर्ज माफी की प्रक्रिया जल्द शुरू नहीं हुई तो सड़क पर उतर जाएंगे, ये ऐलान तक कर दिया। जवाब में तत्कालीन मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी कहा कि बिल्कुल उतर जाएं। बस यहीं से मध्यप्रदेश ने साल 2020 ही नहीं अपने पूरे सियासी सफर में ऐसी राजनीतिक घटना पहले कभी नहीं देखी थी और उसकी शुरुआत हुई। जो हुआ वो बरसों बरस तक मध्यप्रदेश के राजनीतिनामे में गाढ़ी स्याही के साथ दर्ज होगा। वैसे तो होली से पहले ही पीएम नरेंद्र मोदी ने यह ऐलान कर दिया था कि कोरोना के चलते इस बार वो रंगों के किसी जलसे का हिस्सा नहीं बनने वाले हैं। पैगाम था लोगों के लिए कि अब कोरोना पैर पसार रहा है, सावधान रहें। पर सबसे ज्यादा बेरंग और बेनूर होली प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के लिए साबित हुई। होली के ही दिन सिंधिया ने अपनी पुरानी पार्टी कांग्रेस छोड़ बीजेपी ज्वाइन कर ली। कांग्रेस के लिए यकीनन ये बहुत बड़ा झटका था। सिंधिया के पार्टी बदलने के कुछ दिन पहले ही कांग्रेस, सपा, बसपा और निर्दलीय विधायक जो अचानक गायब हुए थे उनसे जूझ ही रही थी। लेकिन उसी रात दिग्विजय सिंह, विधायक जीतू पटवारी और जयवर्धन सिंह उनकी वापसी कराने में कामयाब रहे थे। अपनी इस जीत पर कांग्रेस अपनी पीठ थपथपा ही रही थी, इस बात से अनजान थी कि पीठ पर इससे भी बड़ा धक्का तो अभी लगना है। सिंधिया ने पार्टी बदली और उनकी पार्टी बदलते ही 22 विधायक उधर से इधर आ गए, यानी कांग्रेस छोड़ बीजेपी में आ गए। कमलनाथ और दिग्विजय सिंह हाथ मलते रह गए। जिस सरकार को बचाने में पूरा एक दिन खर्च हुआ था, उसे गिरने में 24 मिनट भी नहीं लगे। साल 2020 इस ऐतिहासिक राजनीतिक घटना का गवाह बना। इसके बाद मेजोरिटी साबित करने और सरकार में बने रहने की कवायदें चलती रहीं। इस बीच कोरोना ने पैर पसारे और ऐसी घटना सामने आई जिसने फिर पूरे प्रदेश को दहला दिया। इंदौर में कोरोना से जूझ रहे लोगों को इलाज के लिए लेने गए कोरोना वॉरियर्स पर पीड़ितों की बस्ती में हमला हुआ। उन पर पत्थर तो बरसाए ही गए, उन पर थूका तक गया। नतीजा ये हुआ कि कोरोना ने तेजी से इंदौर को अपनी गिरफ्त में ले लिया।
इसके बाद प्रदेश में कोरोना से जुड़ी खबरें बेहद आम हो गईं, लेकिन सबसे बड़ी खबर, चौंकाने वाली खबर ये थी कि जिस विभाग पर कोरोना से निपटने की ज़िम्मेदारी थी, यानी स्वास्थ्य विभाग, उसी विभाग के आला अधिकारी और कर्मचारी बड़ी संख्या में कोरोना की चपेट में आए। इसके बाद लापरवाही के इल्जाम लगते रहे। इस बीच सीएम शिवराज सिंह चौहान पर मंत्रिमंडल विस्तार का दबाव बना। आनन फानन में पाँच मंत्री बनाए गए और काम शुरू हुआ। इस मिनी कैबिनेट में दो सिंधिया समर्थक तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को भी जगह मिली, जो उस वक्त विधायक नहीं थे। राजनीति के इस आपाधापी में शायद नेताओं ने कोरोना को नजरअंदाज भी किया। नतीजा ये हुआ कि पहले सिंधिया, फिर खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और उसके बाद बीजेपी के कई नेता, मंत्री, विधायक कोरोना की चपेट में आते रहे। सरकार कोरोना से उभरी तो चुनाव भी सिर पर आ चुके थे। उपचुनाव के ऐलान के बाद प्रदेश की सियासी हवा ही बदल गई। नए जुमले और नए नारे सियासी फलक पर चमचमाने लगे। कांग्रेस ने जयचंद, गद्दार, दल बदलू जैसे जुमले उछालकर बीजेपी की खिंचाई शुरू की। जवाब में बीजेपी ने कपटनाथ, कलंकनाथ जैसे नाम दागने शुरू किए। इस बीच कमलनाथ के एक बयान ने खूब सुर्खियाँ बटोरी और प्रदेश की सियासत को नया रुख दे दिया। ये बयान कमलनाथ ने दिया था डबरा में, जहाँ की एक चुनावी सभा में कमलनाथ ने इमरती देवी के लिए कहा कि क्या आइटम है यार। नारी सम्मान पर आँच आई तो पूरी बीजेपी ने मौन विरोध जाहिर किया। मंच पर इमरती देवी के आँसू भी खूब बहे, पर कमलनाथ ने आखिर तक अपनी गलती नहीं मानी। कमलनाथ से गलती हुई तो खुद सिंधिया और उनके समर्थकों से भी बहुत गलतियाँ हुई। कई ऐसे कार्यक्रम हुए जब उनकी जुबान भी कई बार फिसली। तुलसीराम सिलावट ने कुछ कार्यक्रम में सिंधिया को ही मुख्यमंत्री कह दिया, तो प्रद्युम्न सिंह तोमर को ये मानने में ही बहुत समय लगा कि अब मुख्यमंत्री कमलनाथ नहीं शिवराज सिंह चौहान हो चुके हैं। और इमरती देवी के कुछ बयान तो ऐसे आए कि सियासी भूचाल तक आ गया। लेकिन अंतिम चरणों के चुनाव प्रचार में जो सिंधिया का स्लिप ऑफ टंग हुआ वो सबसे ज्यादा खतरनाक साबित हुआ, जिसमें खुद सिंधिया ने कांग्रेस के चिन्ह पर बटन दबाकर वोट देने की अपील तक कर डाली थी। शायद यही नतीजा रहा कि डबरा बीजेपी के हाथ से निकल गया। चुनावी बेला में भी दल बदलने का दौर जारी रहा। किसी जमाने में कांग्रेस में रहे सिंधिया से नाराज ग्वालियर के बड़े नेता बालेंदु शुक्ला ने घर वापसी की और कांग्रेस का हाथ थामा, तो प्रेमचंद गुड्डू भी कांग्रेस में दोबारा आए और सांवेर से तुलसीराम सिलावट को टक्कर दी। सुर्खी से बीजेपी विधायक रही पारुल साहू भी कांग्रेस की नैया पर दोबारा सवार हुई, हालाँकि वो इस चुनाव में बुरी तरह हारी भी।
इसी तरह और भी कई बड़े नेता इधर से उधर हुए और चुनाव से कुछ वक्त पहले दमोह विधायक राहुल लोधी ने भी पार्टी बदली, कांग्रेस छोड़कर वो बीजेपी में शामिल हुए। उनकी सीट पर भी जल्द उपचुनाव होंगे छह माह के भीतर ही। और इसके बाद नतीजों का दिन आया। दिन था 10 नवंबर। पूरी 28 के 28 सीटों का चुनाव जीतने का दावा कर रही कांग्रेस केवल 9 सीटों पर ही जीत दर्ज कर सकी। जितने कद्दावर नेता कांग्रेस को जीत का ख्वाब दिखा रहे थे, सबको हार का सामना करना पड़ा। सिंधिया खेमे के दो सबसे प्रिय नेता इमरती देवी और गिरिराज दंडोतिया को भी हार का मुंह देखना पड़ा। इस सियासी उथल-पुथल के साथ साल का अंतिम महीना भी आ गया था। कुछ बदलाव अभी भी इसी साल को देखना बाकी थे। सीएम हाउस पर 40 गाड़ियों के काफिले के साथ सिंधिया का शक्ति प्रदर्शन, जो कमलनाथ उपचुनाव के दौरान सत्ता में दमदार वापसी का दम भरते रहे। उनके एक बयान से शुरू हुई संन्यास की अटकलों के बीच ये साल अब गुजरने को है। देखना ये है कि ये आने वाला साल, नया साल अब क्या नए सियासी बदलाव लेकर आता है और 2021 क्या कोरोना के साए से बच पाता है या नहीं। नमस्कार।